हेलो स्टूडेंट्स, चलिए हमारे पास आज फिर से एक न्यू पैसेज है। चलिए एक बार स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह से डिस्प्ले कर देता हूं मैं सभी को ये पैसेज, और ये आपका कंप्लीट पैसेज है यहाँ तक, ठीक है। एक बार इसको देख लीजिए और इसको अटेम्प्ट करना है आप सभी को। And now these are the options, ठीक है। जो सेट हमने कल किया था, जो पैसेज किया था, उससे ही आगे पैसेज हैं। 56 टू 65 इसके ऑप्शंस हैं। ये रहे टोटल ऑप्शंस। 65 क्वेश्चंस तक आपका ये पैसेज फिनिश होता है, ठीक है। तो पैसेज मैंने डिस्प्ले कर दिया है। उम्मीद करता हूँ आप सभी मेरे पैसेज अटेम्प्ट कराने से पहले खुद से एक बार पैसेज ज़रूर अटेम्प्ट करके देखेंगे और फिर अपने मार्क्स ज़रूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में या फिर ऐप में कि कितने किसके मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं पैसेज को। हम्म। पहली लाइन ये रही, सेंस समझेंगे और आंसर करेंगे। Mount Fuji, Mount Fuji Japan का एक पर्वत है, एक ज्वालामुखी है, ये बात आप सभी जानते भी होंगे जो बच्चे जीएस पढ़ रहे हैं, उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स बताई है। Mount Fuji is among the world's, uh, world's highest and most prominent mountains. ये कहा है कि वर्ल्ड की सबसे ऊंची और सबसे प्रसिद्ध, प्रोमिनेंट आपका antonyms synonyms का वर्ड है जिसका मीनिंग होता है प्रसिद्ध, ठीक है, प्रमुख, अ, प्रमुख माउंटेन्स में से है, ये बात सेंटेंस में कही गई है। इफ यू विश, अगर तुम्हारी इच्छा है माउंट फूजी पर कुछ करने की, अब माउंट जो पहाड़ियां होती हैं उस पर चढ़ाई की जाती है, तो क्लाइंब से रिलेटेड कुछ वर्ड आपको ऑप्शन में दिया भी हुआ है या आपने देखा होगा तो उसमें समझ में आ जाएगा। अभी देखते हैं, पहले एक बार लाइन पूरी कर लेते हैं। तो अगर तुम्हारी इच्छा है माउंट फ्यूजी को कुछ करने की, and do not wish to encounter, encounter, encounter का मीनिंग लिखेंगे सामना करना वर्ब के रूप में। और अगर तुम सामना नहीं करना चाहते, अगर तुम नहीं देखना चाहते, क्या ज्यादा ही, टू लार्ज का मतलब कुछ ज्यादा ही, और टू ला, टू स्मॉल का मतलब कुछ ज्यादा ही कम, क्राउड्स का मतलब भीड़। तो ये कह रहा है कि अगर तुम माउंट फूजी को चढ़ना चाहते हो, माउंट फूजी पर क्लाइंबिंग करना चाहते हो, और तुम ना तो ज़्यादा भीड़ देखना चाहते और ना बहुत ही कम भीड़ देखना चाहते, तो ऐसे केस में वी, ऐसे केस में हम तुम्हें कुछ करते हैं। हम तुम्हें क्या करते हैं, सलाह देने वाली फ्लुएंसी आ रही है। हम तुम्हें सलाह देते हैं कि you should climb Mount Fuji, कि तुम्हें माउंट फूजी को चढ़ना चाहिए, क्लाइंब करना चाहिए ऑन अ वीक डे, एक वीक के दिन में, वीक के दिन में, that mean Sunday Monday Tuesday, in the first half, पहले आधे हिस्से में <clears throat> किसके? जुलाई के। अब यहाँ पर जुलाई के साथ का की के का सेंस आ रहा है। अब का का सेंस जो आता है कौन सी प्रीपोजिशन से आता है ये तुम सभी अच्छे से जानते हो। तो आई बिलीव पहले दो तीन क्वेश्चन तुम्हें क्लियरली समझ में आने लगे होंगे। अगर तुम माउंट फूजी को चढ़ना चाहते हो, हम तुम्हें सलाह देते हैं, और जुलाई का पहला हाफ, जुलाई का पहले पंद्रह दिन, पहला हाफ कहा गया है, दैट मीन्स का का सेंस है। तो यहाँ पर क्लाइंब वाली फ्लुएंसी, यहाँ पर सलाह देने वाली फ्लुएंसी और यहाँ पर का की फ्लुएंसी। चलो ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते हैं। तो अगर तुम माउंट फूजी को चढ़ना चाहते हो, अगर तुम माउंट फूजी को चढ़ना चाहते हो तो उसके लिए टू के साथ हैव थर्ड फॉर्म जब भी आती है तो ये पास्ट की फ्लुएंसी लेकर के आता है, जबकि हमें चाहिए फ्यूचर की फ्लुएंसी, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता है। ठीक है, क्लाइंबिंग आईएनजी है, विश के बाद आईएनजी की ऐसी कोई खास नीड नहीं है। और ये जो क्लाइंब देख रहे हो ये बेयर इन्फिनिटिव या डायरेक्ट इन्फिनिटिव कहलाएगा, नॉन फाइनाइट वर्ब का बेसिक सा क्वेश्चन पूछा है, ये भी यहाँ पर फ्लुएंसी नहीं है। टू के साथ जब हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं तो वो बेसिक इन्फिनिटिव कहलाता है। If you wish to climb Mount Fuji, अगर तुम्हारी इच्छा है माउंट फूजी को चढ़ने की और तुम ना तो ज़्यादा ही भीड़ देखना चाहते हो और ना तुम बहुत कम भीड़ देखना चाहते हो, मतलब तुम चाहते हो कि कुछ लोग रहे लेकिन बहुत ज़्यादा भी ना रहे, तो ऐसे केस में हम तुम्हें प्रोस्क्राइब करते हैं, हम तुम्हें रेकमेंड करते हैं, हम तुम्हें कमिट करते हैं या हम तुम्हें डेलीकेट करते हैं। सभी वर्ड्स के एक बार मीनिंग बता देता हूं, फिर तुम्हें आंसर खुद ही पता चल जाएगा। प्रोस्क्राइब का मतलब होता है रोक देना, हम तुम्हें रोकते हैं, या फिर इसका मतलब देश निकाला देना, कहीं से बाहर निकाल निकाल देना भी होता है। प्रोस्क्राइब का मतलब ये प्रेस्क्राइब नहीं है, ये प्रोस्क्राइब है, ध्यान रखना। तो हम तुम्हें रोकते हैं या हम तुम्हें सलाह देते हैं, फ्लुएंसी समझ में आ रही होगी। हम तुम्हें सलाह देते हैं या हम तुम्हें कमिट करते हैं, कमिट का मतलब कुछ करना होता है सिंपली, और डेलीगेट का मतलब होता है कोई जिम्मेदारी सौंपना, है ना। डेलीगेट का मतलब कोई जिम्मेदारी सौंपना। तो खैर ये सारे वर्ड्स आपके सामने हैं, तो हम तुम्हें सलाह देते हैं वाली फ्लुएंसी है, दैट्स वाई हमारा आंसर बी होगा। हम तुम्हें सलाह देते हैं कि जुलाई के पहले हाफ में तुम्हें जाना है, तो जुलाई का का की फ्लुएंसी इन सब में से कौन सी प्रीपोजिशन से आएगी ये तुम बहुत अच्छे से जानते हो, जरा सा भी यहाँ पर टिपिकल आंसर नहीं है। तो तुम्हें जुलाई के पहले हाफ में जाना चाहिए, पहले पंद्रह दिनों में जाना चाहिए, ये बात बोली गई है यहाँ पर, ठीक है। अब बढ़ते हैं पैसेज की ओर अगेन। तो तुम्हें जुलाई के पहले हाफ में जाना चाहिए, before the start of the school vacations, school vacations के स्टार्ट होने से पहले।
The down side of a climb, देखो ए का मतलब कोई, किसी या एक वगैरह सब मीनिंग्स होते हैं। तो अगर आप कोई क्लाइंब करना चाहते हैं, अगर आप एक चढ़ाई करना चाहते हैं, तो उसका डाउन साइड जो है, डाउन साइड का मतलब खराब पहलू, नकारात्मक पहलू जो होता है, ये बोला गया है। तो उसका डाउन साइड जो है अर्ली जुलाई में, मतलब जुलाई के शुरुआत में, वही जो पहले पंद्रह दिन बोले, वो क्या है, इज द, वो ये चीज़ है, मतलब हो सकता है वहाँ की कोई चीज़ है जो गड़बड़ करती है, जिसकी वजह से वहाँ पर उस टाइम ज़्यादा लोग नहीं जाते, भाई कम भी नहीं जाते लेकिन ज़्यादा भी नहीं जाते। तो ये वहाँ का जुलाई के पहले हफ्ते में, पहले दो हफ्ते में या पहले हाफ में ये कोई चीज़ है। अब क्या चीज़ हो सकती है, इस चीज़ को देख लेते हैं, बट पहले आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा तुम्हें क्लियर हो जाएगा। Which tends, which tends to be somewhat more unstable, जिसकी प्रवृत्ति होती है, टेंड टू का मतलब होता है झुकाव या प्रवृत्ति, तो जो कैसा होता है, जो कैसी होती है, somewhat more unstable than later in, than later in, तो जो कि बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है लेटर, जबकि बाद वाले हिस्से में, इस सीज़न के। अब ये जो सीज़न है, सीज़न वाली बात आ रही है, तो सीज़न से रिलेटेड ही कोई वर्ड मुझे यहाँ पर चाहिए। तो उस टाइम पर जुलाई के पहले पंद्रह दिनों में जिसमें हम तुम्हें जाने की सलाह दे रहे हैं, अगर तुम ज़्यादा भीड़ नहीं देखना चाह रहे तो उस टाइम पे तुम्हें क्या करना है, उस टाइम पे एक ये चीज़ होती है, जो मौसम वगैरह की चीज़ आ रही है सीज़न जैसी, जिसकी जो क्या होता है बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है उस टाइम में, इस सीज़न के बाद वाले हिस्से के मुकाबले, मोर देन कहा ना, बाद वाले हिस्से के बजाय इस टाइम में ये ज़्यादा अनस्टेबल होता है। तो 59 में मुझे चाहिए मौसम से रिलेटेड वर्ड, और 60 में मुझे चाहिए इस या उसकी फ्लुएंसी वाला कोई वर्ड, मतलब दिस या दैट की फ्लुएंसी वाला कोई वर्ड चाहिए। ठीक है, तो चलो ऑप्शंस की ओर बढ़ते हैं आगे। तो क्या दिया गया है ऑप्शन 59 एंड 60 में? तो वो क्या है, वो क्या होता है, वो आपका क्लाइंब है, वो आपका एनकाउंटर है, सामना करना, वो आपका क्लाइमेट है, या वो या आपका वेदर है। वो है आपका वेदर। सीजन वाली बात आई ना, सीजन वाली बात वेदर से आती है। क्लाइमेट किसी पर्टिकुलर एरिया का होता है, इसीलिए आपको वेदर यहाँ पर चुनना चाहिए। ठीक है, तो वो वहाँ का वेदर होता है। ठीक, अच्छा वेदर चुन लिया। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 60 पर अब बढ़ेंगे आगे। पहले एक बार लाइन क्लियर कर लें। तो down side of a climb in early July, early July में, जुलाई की शुरुआत में किसी भी क्लाइंब के जो नकारात्मक पहलू होता है वो होता है इसका वेदर। वेदर या सीजन की बात कर रहे हैं हम, जिस जो कि बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो जा, हो जाता है बाद वाली जुलाई के, इसी सीजन के बाद वाली जुलाई के हिस्से के बजाय। ठीक है, तो यहाँ पर इसका सेंस आ रहा है, इस या उसका सेंस हम किससे लेंगे? ये बात मैंने तुम्हें आर्टिकल के चैप्टर में बड़ी ही क्लियरली पढ़ाई थी कि अगर आपका इस या उसका सेंस आ रहा है तो वो दिस या दैट होता है। अब दिस या दैट अगर ना हो तो वहां पर आप किससे काम ले सकते हैं, द से काम ले सकते हैं। ये ध्यान से देखो, यहाँ पर दिस या दैट नहीं है और मेरी फ्लुएंसी दिस दैट की है, दिस सीजन या दैट सीजन की फ्लुएंसी आ रही है। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, लाइन को आगे ध्यान से देखते हैं। हम्म, तो यहाँ तक हम हो चु-, आ चुके हैं। चलो अब और ज़्यादा सही से हिंदी सेंस को समझो, जितना अच्छे से समझोगे उतना अच्छा आंसर दोगे। वाइल देयर इज, जहां, जहां there is no snow on Mount Fuji from late June until October, जहां जून के बाद वाले हिस्से से, लेट जून का मतलब जून का बाद वाला हिस्सा, जहां जून के बाद वाले हिस्से से अक्टूबर तक, ये दिया गया है अनटिल अक्टूबर, दैट शोज के <clears throat> दो से तीन महीने का टाइम दे दिया ये, आई थिंक जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, अक्टूबर तक ये तीन से चार महीने का टाइम दे दिया है। यहाँ पर कहा गया है जहां माउंट फूजी पर इस टाइम से इस टाइम तक स्नो नहीं होती, स्नो नहीं होती, यहाँ पर कोई एक एडवर्ब आपको पुट करने के लिए कह रहा है। जहां स्नो नहीं होती वहीं क्या होता है, वहीं टेम्परेचर जो होता है, वहीं टेम्परेचर जो होता है कहां पर, समिट पर। समिट का मीनिंग लिख लेंगे, समिट का मतलब होता है शिखर या चोटी, ठीक है, इस पर्वत का शिखर या चोटी, ठीक है। जब आप समिट पर जाते हैं तो वहीं जो माउंट फूजी का जो समिट है उस पर जो टेम्परेचर है, यहाँ पर कोई चीज होगी टेम्परेचर में, ठीक है, can drop to far below zero, ये जीरो से भी बहुत आगे चला जाता है, है ना, मतलब जीरो से भी बहुत नीचे चला जाता है। In the shoulder season, shoulder season का मीनिंग लिखेंगे आप, शोल्डर सीजन पूरा फ्रेज के रूप में याद रखें। ये सीजन कौन सा होता है, जब ना तो पीक सीजन होता और ना ही ऑफ सीजन होता, इसके बीच का सीजन है ना। शोल्डर सीजन का मतलब ना पीक सीजन ना ऑफ सीजन, बीच का सीजन जो होता है जहां जब ना ज्यादा भीड़ होती है और ना ही बहुत ज्यादा कम लोग आते हैं, ठीक है, मीडियम टाइम का जो सीजन होता है उसे हम शोल्डर सीजन कहते हैं। तो, अ, टेम्परेचर जो है, जहां, अ, जहां स्नो तो होती नहीं है माउंट फूजी पर इस टाइम से इस टाइम तक, वहीं टेम्परेचर जो होता है, अ, शिखर पर जो होता है वो चला जाता है कहां से कहां तक, जीरो से भी बहुत नीचे चला जाता है शोल्डर सीजन्स में, ठीक है। भाई सीधी सी बात है, अ, शोल्डर सीजन इसे क्यों कहा जा रहा है, टेम्परेचर, अ, टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा कभी गिर जाता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ऐसे सीजन में जब टेम्परेचर ही स्टेबल नहीं है तो फिर वहाँ पर लोग क्यों आएंगे, इसीलिए भीड़ कम होती है, है ना, यही चीज़ कही गई, इसीलिए इसको शोल्डर सीजन कहा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स सी, अ, यहाँ पर क्या कहा गया है। हाँ, जहां पर बर्फ तो होती नहीं है, तो बर्फ सामान्य रूप से होती नहीं है इस, इस टाइम से इस टाइम तक के बीच में। Evenly, finally, eventually, finally, eventually तो दोनों एक ही वर्ड हैं, ये नहीं आएंगे। अब इवेनली और यूजुअली में से तुम खुद ही कहोगे कि सर यूजुअली ज़्यादा फ्लुएंट है और अच्छा वर्ड है और सामान्य का अर्थ दे रहा है। तो जहां इस सीजन जुलाई से अक्टूबर तक बर्फ तो सामान्य रूप से होती ही नहीं है, वहीं पर, वहीं पर क्या होता है, लेट्स सी एक बार पैसेज में वापस चलते हैं। 62 में हमें प्रीपोजिशंस दी हुई है यहाँ पर। uh, वहीं पर टेम्परेचर्स यहाँ पर समिट पर, चोटी पर कहा गया है तो किसी चीज़ पर का सेंस है यहाँ पर। अब पर के सेंस के लिए आप कौन सी प्रीपोजिशन लगाओगे, आप आराम से बता सकते हैं। तो चोटी पर अगर आप जाएँगे तो इन लगाएँगे, ऑफ़ लगाएँगे एट लगाएँगे या फोर लगाएँगे, आप खुद ही कह सकते हैं कि हाँ सर, यहाँ पर एट आएगा। ठीक है, चोटी पर का सेंस आ रहा है, चोटी के ऊपर वाली बात आ रही है, उस जगह पर, उस पॉइंट पर। तो उस पॉइंट की बात है तो पॉइंट के लिए हमेशा एट प्रीपोजिशन आती है, ये आप सभी जानते ही है। ठीक है, तो 62 का आंसर हमारा हो गया एट। तो चोटी पर जो आपका टेम्परेचर होता है वो ज़ीरो से भी बहुत नीचे चला जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, मैसेज ऑलमोस्ट फिनिशिंग पर आ रहा है, फटाफट से कंप्लीट करते हैं। आ, आगे क्या आ गया है, ओनली ओनली हाइकर्स। हाइकर्स वही चीज़ है जो वहां पर चढ़ाई चढ़ेंगे। Should consider the, should consider, consider का मतलब विचार करना। केवल बहुत ही ज़्यादा अनुभवी हाइकर्स को ही विचार करना चाहिए लेट जून से सितंबर तक। वही बात है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा अनस्टेबल है, बर्फ भी पड़ सकती है, आप, आपकी डेथ भी हो सकती है, कई चीज़ें हैं। तो वहाँ पर कैसे हाइकर्स चाहिए होंगे? प्रोफेशनल हाइकर्स चाहिए होंगे, बहुत ही ज़्यादा अनुभवी हाइकर्स होते हैं जिन्हें विचार करना चाहिए किसके बारे में, वहाँ पर चढ़ाई करने के बारे में, है ना, इस सीज़न में, शोल्डर सीजन में, ये बात यहाँ पर कही गई है। तो 63 में हमें क्या चाहिए, अनुभवी। 64 में हमें क्या चाहिए, उन्हें विचार करना चाहिए चढ़ाई के बारे में। तो 64 में चढ़ाई चाहिए, 63 में हमें अनुभवी चाहिए। चलो ऑप्शंस पर चलते हैं। केवल जब लोग जाते नहीं है वहां पर तो कौन जाएगा, अनुभवी लोग जाएंगे। तो अनुभवी क्या किससे आता है, न्यू से, एल्डर से, एक्सपीरियंस्ड से या सोफिस्टिकेटेड से? एक्सपीरियंस्ड से आएगा। सोफिस्टिकेटेड तो सभ्य लोगों का सेंस देता है, सभ्य या सुसंस्कृत यहाँ पर वर्ड दिया हुआ है इसका मीनिंग, तो ठीक है वो, है ना। तो इसके लिए हमें एक्सपीरियंस चाहिए, केवल एक्सपीरियंस्ड हाइकर्स को ही कंसिडर करना चाहिए, मतलब विचार करना चाहिए किस चीज़ का, उस सीजन में राइड करने का, उस सीजन में ड्राइव करने का, उस सीजन में एसेंट चढ़ाई होती है, और फ्लाइट का मतलब उड़ान भरने का। तो आप खुद ही कहेंगे कि उस सीजन में चढ़ाई करने के बारे में केवल प्रोफेशनल लोगों को ही सोचना चाहिए। डन, क्लियर हुआ ये? अब बढ़ते हैं आगे और पैसेज को फिनिश करते हैं। ऑलमोस्ट लास्ट लाइन पर हम अपने पैसेज की हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखो, यहां पर कहा गया है इफ, लास्ट में बोला गया है क्या, if, if there is snow on the mountain, अगर माउंटेन पर स्नो होती है, अगर माउंटेन पर बर्फ होती है, माउंट, माउंटेनियरिंग इक्विपमेंट, तो एक तो किसी तरह का माउंटेन करने का, चढ़ाई करने का इक्विपमेंट और एक अनुभव इज रिक्वायर्ड, इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो किसी तरह का आपको माउंटेनियरिंग का इक्विपमेंट चाहिए, अब किसी प्रकार का चाहिए, ठीक है, और अनुभव चाहिए, इनकी ज़रूरत होती है। तो किस किस चीज़ की ज़रूरत है? किसी प्रकार के इक्विपमेंट की ज़रूरत है। तो किस प्रकार का इक्विपमेंट रहा होगा वो, ये बताओ ज़रा मुझे। क्या वो उचित इक्विपमेंट रहा होगा, क्या वो स्किलफुल इक्विपमेंट रहा होगा, क्या वो ट्रेंड इक्विपमेंट रहा होगा, या फिर क्या वो न्यू इक्विपमेंट रहा होगा? तो आंसर है उचित, ज़रूरी, आवश्यक। तो जो सही बैठे ऐसे इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है। तो इसी क्वेश्चन के साथ में आपका ये वाला पैसेज भी कंप्लीट होता है, ठीक है। 65 में आपने क्या फिल किया? Appropriate mountaineering equipment and experience is required if there is snow on the mountain, अगर माउंटेन पर स्नो होती है, ठीक है। तो इसी के साथ में आपका ये वाला पैसेज भी कंप्लीट होता है। कोई डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में बताएं। जो बच्चे ऐप में पढ़ रहे हैं, कोर्सेज में कंप्लीट सेट सोल्व कर रहे हैं मेरे साथ डेली लाइव, वो बच्चे ऐप में अपने ग्रुप में मैसेज करें। कोई भी डाउट आता है तो ज़रूर बताएं। बाकी लाइव क्लास में हम सबको सोल्व कर ही रहे हैं बैचेस में अपने, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए इतना ही। Have a good day.